स्वागत है आप सभी का TarunIndiaInstitute के इस यूट्यूब चैनल में, जहां हम लोग बात करते हैं Computer और उससे जुड़ी जानकारियों के बारे में। तो अब तक हम लोगों ने bihar STET syllabus को कवर किया है, बहुत सारी टॉपिक्स अभी बाकी ही हैं। तो हम लोग digital logic सेक्शन के Grey Codes पर थे और अब हमें देखना है उनका कन्वर्जन, कैसे हम बाइनरी को Grey Code में कन्वर्ट कर सकते हैं और उल्टा भी, मतलब Grey Code को हम कैसे बाइनरी में कन्वर्ट कर सकते हैं। प्रोसेस सेम ही है, तो अगर हमें एक समझ आ जाए तो दूसरा भी आसानी से हमें समझ आ जाएगा। तो आइए खुद को खुद से थोड़ा और बेहतर बनाते हैं। तो Grey Code क्या है ये हमने पिछले वीडियो में देख रखा था। ज़ीरो टू नाइन यानी टोटल दस डिजिट जो हमारे डेसिमल में होते हैं उसके Grey Code क्या होते हैं वो भी हमने पिछले वीडियो में देख रखा है। अभी हम लोग किसी भी एक नंबर को चेंज करने की कोशिश करेंगे Grey Code में। इसके लिए जो नॉर्मल प्रोसेस है और जो आ, जो ऑथेंटिकेटेड प्रोसेस है, दोनों की हम बात करेंगे। आ, तो सबसे पहले हम एक आ, कोई भी बाइनरी ले लेते हैं, जैसे हमारा वन वन ज़ीरो वन, ये चाहे जो भी नंबर हो मुझे नहीं पता, मुझे बस इसका Grey Code चाहिए। तो Grey Code का जो पहला नियम है वो ये कहता है, पहला स्टेप है वो ये कहता है कि हमारा जो एमएसबी है यानी मोस्ट सिग्निफिकेंट bit, हमको उसको जैसे का तैसे ही रख देना है। जैसा हमें मोस्ट सिग्निफिकेंट bit मिला है वैसा ही रख देना है और पहला डिजिट हमें मिल जाएगा। उसके बाद जो नेक्स्ट डिजिट होता है वो पहले डिजिट को दूसरे डिजिट में प्लस करने के बाद जो डिजिट हमें राइट साइड में मिलता है, चूंकि ये बाइनरी है तो हमारे पास कैरी भी आएगा वन का हो सकता है, तो हम कैरी को यहाँ पर इग्नोर कर देंगे। ये नॉर्मल प्रोसेस है, इग्नोर कैरी, ठीक है, कैरी को इग्नोर करेंगे और जो हमारा बाकी डिजिट बच जाएगा उसको हम यहाँ पर लिख देंगे। ठीक है, ये हमारा दूसरा डिजिट मिलेगा और इसी तरह से हमारा अगला प्रोसेस होगा। इसको भी हम ऐसे ही यहाँ पे डिजिट लाएंगे, जो कैरी होगा हमें उसे इग्नोर कर देना है। लास्ट तक हमें यही करना है। ठीक है, सबसे पहला काम है एमएसबी को जैसे का तैसे रख देना। यह है हमारा एमएसबी, तो एमएसबी को हम जैसे था वैसे ही रख देते हैं, हो गया वन। अब दूसरा क्या है, वन प्लस टू, पहले नंबर पे जो है हमारा उसको हम दूसरे से प्लस करेंगे, वन प्लस वन। तो बाइनरी में वन प्लस वन जब हम करते हैं तो वो होता है टू, यानी कि वन ज़ीरो वन ज़ीरो। ये हो गया कैरी, और इस कैरी को हमें कर देना है इग्नोर, तो बच गया हमारे पास ज़ीरो। ठीक है, ये हम ज़ीरो यहाँ पर लिख देंगे। नेक्स्ट है टू प्लस थ्री, टू है वन, ये है ज़ीरो, इन दोनों को जब हम प्लस करेंगे तो ये हो जाएगा हमारा वन प्लस ज़ीरो वन। उसके बाद थ्री प्लस फोर, इन दोनों को जब हम प्लस करेंगे तो हो जाएगा हमारा ज़ीरो प्लस वन यानी कि वन। तो ये है हमारा बाइनरी से grey code one zero one one. तो जो हमारा पहला स्टेप है एमएसबी जैसे का तैसे रख देना है। उसके बाद आ, हम क्या करेंगे, ये जो पहला डिजिट है बाइनरी का, दूसरा डिजिट है बाइनरी का, उन दोनों को प्लस करेंगे और जो नंबर आएगा वो लिख देंगे, पर बाइनरी को हमें इग्नोर करना है जो कैरी में आएगा, कैरी वालों को हम नहीं लिखते हैं। ठीक है, ये नॉर्मल तरीका है जैसे हम फटाफट से बनाना चाहें ऑब्जेक्टिव के थ्रू, पर जो ऑथेंटिकेटेड तरीका है, जो तरीका लिखित रूप में मौजूद है, वो एक्सॉर ऑपरेशन पर होता है। वो भी हम देखते हैं एक्सॉर ऑपरेशन। एक्सॉर क्या है पहले हमें वो समझना होगा और उसके बाद फिर हम उसके ऑपरेशन को समझेंगे। ठीक है, तो एक्सॉर पहले हम समझते हैं आखिर ये एक्सॉर होता क्या है। X O R, exclusive और। तो ये है हमारा truth table, zero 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 one one zero one one. तो अब इस ए और बी पर जब हम एक्सॉर ऑपरेशन करेंगे तो ज़ीरो एक्सॉर ज़ीरो ये क्या होगा, इसके लिए पहले हमें जानना होगा कि एक्सॉर में आखिर रिजल्ट हमारा कैसे आता है। तो एक्सॉर के अगर दोनों इनपुट्स अगर सेम होते हैं तो हमारा जो रिजल्ट आएगा वो होगा फॉल्स, और अगर हमारे दोनों इनपुट डिफरेंट होते हैं तो वो आ जाता है ट्रू। ठीक है, और एक्सॉर ऑपरेशन का जो मेन काम है वो एरर डिटेक्शन है, ताकि जब हम जब भी हमें अपने इनपुट में से निकालना होता है कि ऑड वंस हैं या नहीं हैं इस तरह से, तो हम एक्सॉर ऑपरेशन का इस्तेमाल करते हैं। वो हम लोग डिटेल में आगे की वीडियोस में देखेंगे। फिलहाल हमें एक्सॉर ऑपरेशन का यहाँ रिजल्ट लाना है। तो जब सेम होगा तो फॉल्स होगा और जब डिफरेंट होगा तो ट्रू होगा। ट्रू यानी कि वन होगा। ठीक है, और सेम जब होगा तो फॉल्स होगा। इसी तरह से जो हमारा नंबर था वन वन ज़ीरो वन, उसको जब हम ग्रे में कन्वर्ट करेंगे तो क्या होगा, पहला प्रोसेस तो हमारा वही रहेगा कि जो हमारा मोस्ट सिग्निफिकेंट बिट है वो जैसे का तैसा रहेगा, और उसके बाद जो हमारे डिजिट्स हैं उनका एक्सॉर ऑपरेशन करना होगा। One XOR one, one XOR one आप इस टेबल में देख सकते हैं, वन एक्सॉर वन जो है वो है ज़ीरो, तो हम यहाँ पे लिखेंगे ज़ीरो। उसके बाद फिर one XOR zero, one XOR zero, one XOR zero, इसका रिजल्ट है वन, तो हम यहाँ पे वन लिखेंगे। और फिर ज़ीरो एक्सॉर वन, इसका रिजल्ट भी होगा वन। तो इस तरह से हम एक्सॉर ऑपरेशन का भी यूज़ करके बाइनरी से Grey Code में कन्वर्ट कर सकते हैं। ठीक है, यह है हमारा ऑथेंटिकेटेड तरीका, जहां हम एमएसबी को पहले लिखते हैं। पहला होता है एमएसबी, उसके बाद के डिजिट्स को हम एक्सॉर ऑपरेशन से वहां पर लिख देते हैं। मतलब वन प्लस टू, यहाँ प्लस नहीं एक्सॉर टू होगा, फिर टू प्लस सॉरी एक्सॉर थ्री, फिर थ्री एक्सॉर फोर। इस तरह अगर बिट्स हैं हमारे पास तो हम ये इन दो स्टेप्स का यूज करके बाइनरी से ग्रे में कन्वर्ट कर सकते हैं। यह है हमारा तरीका। इस तरह के बहुत सारे ऑब्जेक्ट्स, इस तरह के बहुत सारे ऑब्जेक्टिव्स भी आपको मिल सकते हैं कि कैसे आ, कोई बाइनरी दिया हुआ हो और उसका Grey Code क्या होगा, तो आपको निकालने के लिए इसी प्रोसेस का इस्तेमाल करना होगा। पहला स्टेप है एमएसबी, दूसरा स्टेप है वन एक्सॉर टू, फिर टू एक्सॉर थ्री, इस तरह से हर डिजिट का एक्सॉर। अब जो ग्रे से बाइनरी में कन्वर्जन है, अगर हम Grey Code से बाइनरी में कन्वर्ट करें तो ये भी वही प्रोसेस है, सेम टू सेम। पहला हमारा होगा एमएसबी और दूसरा तरीका होगा जो पहला डिजिट है एक्सॉर दूसरा डिजिट, फिर दूसरा एक्सॉर तीसरा डिजिट, फिर थर्ड प्लस एक्सॉर फोर। इसी तरह से आपके अगर डिजिट्स हैं तो आपको इस तरह एक्सॉर करते जाना है। तो पहला स्टेप है हमारा एमएसबी। तो इसके लिए पहले हमें एक एग्जाम्पल लेना होगा, कोई भी हम Grey Code का ही एग्जाम्पल ले लेते हैं, जैसे वन वन ज़ीरो वन, वही बस ये Grey Code है जिसको हमें बाइनरी में कन्वर्ट करना है। तो पहला प्रोसेस है हमारा एमएसबी का, मोस्ट सिग्निफिकेंट bit, इसको हमको जैसे का तैसे यहाँ पे रख देना है। नेक्स्ट है कि हमें एक्सॉर करना है पहला और दूसरा bit, तो वन एक्सॉर वन ये हो जाता है हमारा फॉल्स। फिर जो हमारा वन एक्सॉर ज़ीरो है वो हो जाएगा ट्रू, और फिर ज़ीरो एक्सॉर वन है वो हो जाएगा हमारा फिर से ट्रू। तो इस तरह से हमारे पास ग्रे का बाइनरी आ चुका है। प्रोसेस वही है, बस यही तरीका हमें अपनाना है, चाहे वो ग्रे से बाइनरी हो, ग्रे से बाइनरी हो या बाइनरी से ग्रे हो, तरीका वही रहता है। पहला स्टेप है एमएसबी को जैसे का तैसे रख देना है। उसके बाद जो डिजिट है एक प्लस दो, सॉरी यहाँ पर प्लस नहीं होता है, यहाँ एक्सॉर ऑपरेशन होता है। <clears throat> तो यहाँ हर एम एस बी के बाद हम हर डिजिट का एक्सॉर ऑपरेशन करते हैं और फिर रिजल्ट हम वहाँ लिखते हैं। अगर साधारण भाषा में हम देखें तो बस हम ऐड करते हैं और ऐड करने के बाद जो हमारा लास्ट डिजिट होता है वो रखते हैं, कैरी को इग्नोर कर देते हैं। तो इस तरह से आप grey to binary, binary to grey convert कर सकते हैं, बहुत ही आसान है। आ, अब मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ। खुद को खुद से बेहतर बनाते रहिए। धन्यवाद।